नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। GuruChela ACADEMY में आपको हम NTA NET, DSSB, KVS इसमें HINDI SAHITYA ka ITIHAS से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला रहेगी वो प्रदान करेंगे। तो यहाँ पे EXam BOOSTER नाम से हमने ये पहला सेशन स्टार्ट किया है। तो आप पहले सेशन में देखिए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो आपके NTA NET, DSSB, KVS, NVS और बहुत सारे एग्जाम जो HINDI SAHITYA ka ITIHAS जहाँ पे पूछा जाता है सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं कौन कौन से इसमें महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो आपके EXam BOOSTER में काम आएंगे। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे वैष्णव भक्तों को तमिल भाषा में क्या कहा जाता है। वैष्णव भक्त जो हैं उनको तमिल भाषा में क्या कहा जाता है मित्रों? ये जो है तमिल भाषा में यानी दक्षिण भारत में वैष्णव भक्तों को कहा जाता है आलवार भक्त। और उसी प्रकार से अगर हम देखें यहाँ पे शैव भक्तों को क्या कहा जाता है, तो शैव भक्तों को कहा जाता है नायनार या नायनमार कहीं पर आपको लिखा मिलेगा। तो यहाँ पे तमिल भाषा यानी दक्षिण भारत की बात अगर हम करें तो वैष्णवों को आलवार भक्त और शैव भक्तों को नायनार भक्त कहा जाता है। फिर हम देखते हैं यहाँ पे तमिल प्रांत में आलवार और नायनार भक्तों ने मिलकर किस धार्मिक क्रांति का विरोध किया था। मित्रों अगर हम बात करें धार्मिक क्रांति का विरोध करने वाले लोगों के बारे में तो तमिल प्रांत में बौद्ध और जैनियों का पूरी तरह से विरोध हुआ था। चौथे बिंदु की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है जो कई बार प्रश्नों में परीक्षाओं में पूछा गया है कि साहित्य में गतिरोध नहीं मतिरोध है। बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है, बहुत छोटी सी उक्ति है और यह कही गई है मनोहर श्याम जोशी के द्वारा। और इनके अगर हम रचनाओं की बात करें तो कुरु कुरु स्वाहा, लखनऊ मेरा लखनऊ जैसी इनकी रचनाएं प्रसिद्ध हैं। तो साहित्य में गतिरोध नहीं मतिरोध है, यह कथन किसका है? मनोहर श्याम जोशी जी का है। इसके बाद देखते हैं कुछ और बिंदु। कोई खुद से नहीं लड़ सकता क्योंकि हारने वाला एक ही होगा। ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। दो उक्तियां यहाँ पे पाश्चात्य साहित्यकार की हैं, मार्किज गैब्रियल की, और इन दोनों उक्तियों से प्रश्न कई बार पूछे गए हैं कि कोई खुद से नहीं लड़ सकता क्योंकि हारने वाला एक ही होगा। यह भी कथन मार्केज गैब्रियल का है। इसके बाद दूसरा कथन इसी के साथ में ही है कि लेखक अपने खुद के प्रेतों का ओझा है। यह भी कथन किसका है? मार्केज गैब्रियल का। फिर हम देखते हैं यहाँ पे काव्यशास्त्र से संबंधित एक उक्ति, अनुमितिक अर्थ का क्षेत्र दर्शन विज्ञान है, आप्तोपलब्ध का क्षेत्र इतिहास है, कल्पित अर्थ का प्रधान क्षेत्र काव्य है। इन तीन बिंदुओं के साथ में यह जो काव्य में अभिव्यंजनावाद की चर्चा की गई, यानी अनुमिति का अर्थ लेकर के जो काव्य में अभिव्यंजनावाद की जो परिभाषा यहाँ पे बताई गई, यह जो है यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा बताई गई। और यह किस निबंध में संग्रहित है, यानी काव्य में अभिव्यंजनावाद, और यह निबंध जो है वह कौन से संग्रह में है, तो चिंतामणि भाग 1 में काव्य में अभिव्यंजनावाद की चर्चा की गई है। इसके बाद हम देखते हैं ज्ञान का प्रसार के भीतर ही भाव का प्रसार होता है, यानी ज्ञान के प्रसार। यह भी जो निबंध है वह कविता क्या है और कविता क्या है निबंध 1909 में प्रकाशित हुआ आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। और इस निबंध की चर्चा अगर हम करें तो यह निबंध हमने विशेष रूप से इसको अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है, क्योंकि यह NTA NET के सिलेबस में अलग से लगा हुआ है, तो इसकी चर्चा वहाँ पे भी आप देख सकते हैं किस प्रकार से की गई है। ज्ञान प्रसार के भीतर ही भाव का प्रसार होता है, जैसी पंक्तियां किसने कही? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कही। गोस्वामी तुलसीदास ने अपना रामचरितमानस सर्वप्रथम किसको सुनाया? यह बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है, परीक्षाओं के लिए कई बार पूछा गया है, क्योंकि तुलसीदास और रामचरितमानस से एक न एक प्रश्न बनना हर एक HINDI SAHITYA के प्रश्न पत्र में, HINDI SAHITYA का इतिहास जहाँ पे पूछा जाता है बनता है। तो रसखान को सुनाया और यह कंप्लीट कब हो गया था गोस्वामी तुलसीदास का रामचरितमानस? संवत 1632 में। कृष्ण भक्ति का गायन करने के लिए कवित्त सवैया प्रसिद्ध सर्वप्रथम अपनाने वाले, यानी कवित्व की अगर हम बात करें, हम कवित्व और सवैया को अपनाने वाले रसखान का नाम ही अग्रणी है। और यह जो रसखान है वह कृष्ण भक्ति यानी कृष्णा सही शाखा के कवि हैं और बहुत महत्वपूर्ण है, जो मुस्लिम होने के साथ साथ में कृष्ण भक्ति का गायन किया। सूरसागर जो रचना है जिसमें बात करेंगे हम, एक स्कंध जिसमें रामअवतार की चर्चा की गई है, कथा की गई है, उसमें नवम स्कंध में कुछ, जिसमें कुल 12 स्कंध हैं, यानी नवम स्कंध की अगर हम बात करें तो वह एक कृष्णाश्रयी शाखा के कवि के द्वारा रामावतार की चर्चा की गई है। 12 आलवार भक्तों के नाम क्या थे ये भी देख लेते हैं। आलवारों की जहाँ पे हमने चर्चा की गई वहाँ पे हमने बताया आपको कि जो आलवार हैं उनकी संख्या कितनी है, 12। और इसी प्रकार से इसको एक और तरीके से भी देखा जा सकता है कि रामानंद के शिष्य की संख्या कितनी है, वह भी 12 ही है। सर्वयोगी, भूतयोगी, भ्रांतयोगी, भक्तिसार, सठकोप, विष्णुचित्त, मुनिवाहन, मधुर कवि, गोदा, परकाल, कुलशेखर, भक्ताग्रेण, यह जो कवि हैं यह 12 आलवार भक्तों के रूप में जाने जाते हैं। काव्य में अर्थ ग्रहण मात्र से काम नहीं चलता, बिंब ग्रहण अपेक्षित होता है। यह किसका कथन है? बहुत महत्वपूर्ण है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कविता क्या है, और मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि विशेष रूप से यह निबंध HINDI SAHITYA के इतिहास जिसमें ऐड हुआ है और इसकी चर्चा हमने एक विशेष रूप से की भी है। तो यहाँ पे जो मुख्य बिंदु है वह आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंधों का है और उनके निबंध, उनके तर्क और कथन हर एक प्रश्न पत्र में आपको देखने को मिलेंगे। इसकी चर्चा हम विशेष रूप से कथन और तर्क में आगे करेंगे भी। बैर क्रोध का आचार या मुरब्बा है, और यह भी कथन चिंतामणि के मनोविकार जो संबंधी निबंध हैं जिनकी संख्या 10 है उसमें आपको मिलेगा। और यह जो निबंध है क्रोध है कि बैर क्रोध का अचार या मुरब्बा है।
ईर्ष्या व्यक्तिगत होती है, स्पर्धा वस्तुगत होती है, और यह भी मनोविकार संबंधी निबंधों में से लिया गया है और जिस निबंध का नाम है ईर्ष्या, और यह भी चिंतामणि के भाग 1 में संग्रहित है। चिंतामणि भाग 1 जो है उसका जो नाम अगर पूर्व में देखें तो उसका नाम विचार वीथी था। इसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पे सूफी शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। मित्रों, सूफी शब्द के शाब्दिक अर्थ की चर्चा करें तो अलग अलग विद्वानों के द्वारा अलग अलग बताया गया है। सूफ यानी ऊन जिसका अर्थ है, सोफोस यानी जिसका अर्थ होता है ज्ञान, सोफा यानी जो चबूतरा है, जो उसमें मुस्लिम धर्म में जो मुख्य चबूतरा है उसका चर्चा की गई है, सफा यानी जिसको पवित्र कहते हैं, और सफ यानी पंक्ति। हिंदी का कौन सा कवि श्रृंगार रस का विरोधी था जिसने केशव की रसिक प्रिया और नंददास की रसमंजरी की निंदा की? और यह कवि जो था वह संत काव्य परंपरा का सबसे पढ़ा लिखा और सबसे प्रसिद्ध कवि, यानी अंतिम समय की बात करें तो अंतिम समय में यानी अंतिम कवि के रूप में भी जाना जाता है। नाम है सुंदरदास और यह दादू दयाल के शिष्य के रूप में थे और यह काशी में 5 वर्ष की अवस्था से ही रहने लगे और वहीं से इन्होंने अपने संत काव्य का प्रारंभ कर दिया और इन्होंने रचनाएं प्रारंभ कर दी। कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी कहने वाले कवि लेखक है श्याम सुंदर दास, गोविंद त्रिगुणायत, रामकुमार वर्मा। यहाँ से NTA NET के लिए एक प्रश्न बना हुआ है तो इसके भी ध्यान देने की जरूरत है। फिर हम देखते हैं यहाँ पे सूफी साधना में आने वाले इन शब्दों का हिंदी तात्पर्य क्या है। खानकाह, सूफी साधक जहाँ रहते हैं उसको कहते हैं खानकाह। हुजरा, गर्भगृह या वह स्थान जहां अंदर साधना होती है। और हुजरा यह भी कह सकते हैं कि संतों की जो कुटिया होती है उसको हुजरा भी कहा जाता है। HINDI SAHITYA के 1000 वर्षों में साहित्य में कबीर जैसा व्यक्तित्व केवल एक ही प्रतिद्वंदी जानता है, तुलसीदास। कथन किस हिंदी के बड़े आलोचक का है? और यह कथन हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। मित्रों, अगर हम बात करें तो कबीर को कवि कोटि में न रखने का कार्य रामचंद्र शुक्ल का है और उनको वर्चस्व प्रदान करने का श्रेय जाता है हजारी प्रसाद द्विवेदी को। तो कबीर की अगर हम बात करें, कबीर से संबंधित बहुत सारा साहित्य, बहुत सारा इतिहास, बहुत सारी आलोचनाएं हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा की गई। मीरा को राजपूताने के मरुस्थल की मंदाकिनी छायावाद के किस विशिष्ट कवि ने कहा? बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है, मरुस्थल की मंदाकिनी। जो राजपूताने की मीरा है, मीराबाई जिनकी चर्चा की जाती है कृष्णाश्रयी शाखा के कवियों में, तो उनके लिए यह कथन सुमित्रानंदन पंत के द्वारा कहा गया है। कबीर की वाणी का अनुकरण नहीं हो सकता, अनुकरण करने की सभी चेष्टा व्यर्थ सिद्ध हुई। इसी व्यक्तित्व के कारण कबीर की उक्तियां श्रोता को बलपूर्वक आकृष्ट करती हैं। इसी व्यक्तित्व के आकर्षण को सहृदय समालोचक संभाल नहीं पाता और रीझ कर कबीर को कवि कहने में संतोष पाता है। किसका कथन है? यह कथन है हजारी प्रसाद द्विवेदी का, जिसकी चर्चा मैंने आपको पहले ही कर दी कि कबीर से जुड़ी बहुत सारी महत्वपूर्ण आलोचनाएं हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा की गई।
साधना के क्षेत्र में वह युग युग के गुरु थे। उन्होंने संत काव्य का पथ प्रदर्शन कर साहित्य क्षेत्र में नवनिर्माण किया था। हजारी प्रसाद द्विवेदी का कथन किस कवि के संदर्भ में? मित्रों कबीरदास के ही संबंध में है कि साधना के क्षेत्र में वह युग युग के गुरु थे, उन्होंने संत काव्य का पथ प्रदर्शन कर साहित्य क्षेत्र में नवनिर्माण किया। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे महत्वपूर्ण बिंदुओं की चर्चा की जो HINDI SAHITYA के इतिहास से संबंधित थे। इसी प्रकार की श्रृंखला हम आगे लेकर के चलेंगे जो आपके DSSSB के एग्जाम में, NET JRF के एग्जाम में और KVS और NVS के एग्जाम में, इसके साथ साथ में PHD entrance और ASSISTANT PROFESSOR के एग्जाम में भी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करेगी। तो मित्रों हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।